हेलो फ्रेंड, मैं anand_raj आप सबको भी देखिए maulana_mazharul haque arabic and Farsi university जो आपका पटना में है उसका B.Ed 1st year का सेशन 20-22 का एग्जाम चल रहा है। देखिए आज हम आज आपका course-6 gender school and society का एग्जाम हुआ है। देखिए जो गेस किए थे मैक्सिमम क्वेश्चन आया है, समझे। अब देखिए अब बच गया आपका मेथड, उसका भी हम देखिए सब मेथड का आपका पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बताएंगे कैसा पैटर्न पूछा जाता है, फिर आपको एक क्वेश्चन मतलब वी वी आई क्वेश्चन लेके आएंगे, समझे। लास्ट एग्जाम है, अच्छा से कल एग्जाम दे दीजिएगा। उम्मीद है आप लोग अच्छा एग्जाम गया है, सब पेपर गया है, आप लोग का बहुत अच्छा नंबर आएगा, समझे। अब आप लोग का ईपीसी का एग्जाम होगा कॉलेज में, तो वो तो आपका आगे का चीज़ है। देखिए क्वेश्चन पढ़ देते हैं कौन कौन आया था। देखिए जो आपका gender school and society का जो क्वेश्चन का कोड होता है वो होता है 106 होता है, समझे। कोर्स कोड होता है 106। टाइम 2 घंटा है और 2021 सेशन थोड़ा लेट है इसलिए 2021 ही लिखा हुआ है। हुआ 40 नंबर का पेपर होता है। देखिए 3 क्वेश्चन लिखना रहता है, 6 क्वेश्चन रहेगा, 3 का जवाब देना। देखिए पहला क्वेश्चन है discuss the recommendation of policy and the scheme related to the indicate gender biasness, यानी कह रहा है कि लिंग उन्मूलन से संबंधित नीतियों तथा योजनाओं की सिफारिश की चर्चा करें। लिंग उन्मूलन कहने का मतलब है कि लिंग में जो भेदभाव है उससे संबंधित जो नीति योजना है उसको ख़त्म करने का वो चीज़ क्या है, मतलब जेंडर बायसनेस के बारे में लिखना था, समझे। यानी आप बोल सकते हैं कि एक पूर्वाग्रह जो होता है उसमें कौन कौन सी समिति है, क्या नीति है, कौन कौन योजना चल रहा है, उसको ख़त्म करने के उसके बारे में लिखना, समझे। ये चीज़ आप पढ़े हुए थे। दूसरा क्वेश्चन था, ये तो हम बोले थे महिला सशक्तिकरण पढ़ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, समझे। वो आया भी है कि नारी सशक्तिकरण यानी वुमेन एम्पावरमेंट, समझे, इसी को बोलते हैं महिला सशक्तिकरण। नारी सशक्तिकरण से आप क्या समझते हैं, आधुनिक समाज में इसके महत्व की विवेचना करते हैं, गेस किए हुए थे, समझे। ये भी क्वेश्चन आप लिख सकते हैं, 1 नंबर जो क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन आपका है यूनिट 2 का क्वेश्चन है आपका कि समाज की लिंग पहचान भी बोले थे आप लोगों को पढ़ने के लिए। लिंग पहचान आप लोग का आया है कि सामाजिक वातावरण से लिंग पहचान का सृजन होता है, यानी जेंडर आइडेंटिटी, समझे। वही कह रहा है कि gender identity is creative by social environment, justify, justify this statement with a suitable example, यानी सामाजिक वातावरण से लिंग पहचान का सृजन होता है, उपयुक्त उदाहरण देकर इस कथन की पुष्टि करें। और चौथा क्वेश्चन है विघटन, विघटनकारी सिद्धांत तथा लिंग मुद्दे पर इसके प्रभाव की वर्णन करें, समझे। आइए यूनिट 5 देखते हैं। तो यूनिट 5 वाले मतलब यूनिट 3 देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन आपका है कि पाठ्यक्रम क्या है, लिंग शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम निर्माण करते समय हमें किन किन बातों पर ध्यान देना चाहिए, समझे। और ये तो गेस करवे किए थे कि लिंग पूर्वाग्रह को परिभाषित करें, लिंग पूर्वाग्रह में धर्म और क्षेत्र के प्रभाव का उल्लेख करें, समझे। तो ये क्वेश्चन हो गया। हम जल्द ही आपका मेथड का सब मेथड काम कर देंगे, समझे। Thank you.